Hello students, welcome to dear bio channel. इस वीडियो में हम chapter third the fishes start करेंगे ज़ूलॉजी का। Fishes क्या होती हैं, इसकी दो सुपर क्लासेस हैं। एक सुपर class का नाम agnatha है और एक सुपर class का नाम ग्नेथोस्टोमेटा है। जो superclass agnatha है उसमें क्या होते हैं, ये दो उसके मेन पॉइंट्स हैं, यानी jawless and non paired appendages होती हैं। ग्नेथोस्टोमेटा में क्या होते हैं, जॉज are present होते हैं, पेयर्ड अपेंडेजेस होते हैं, बिल्कुल ऑपोजिट है agnatha के। नेक्स्ट देखें agnatha की जो है वो टू क्लासेस हैं, आगे फर्दर सुपर class के बाद दो क्लासेस हैं, एक मिक्सिनी, class मिक्सिनी और class फेलोस्पीडोमॉर्फी। इसी तरह जब हम देखते हैं superclass ग्नेथोस्टोमेटा, इसकी भी फर्दर आगे टू क्लासेस हैं, एक कॉन्ड्रिक्साइड्स, एक ऑस्टिक्साइड्स। ओके स्टूडेंट्स, ये क्लासेस जो हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, दो ही agnatha की हैं और दो ही ग्नेथोस्टोमेटा की हैं। ओके, नेक्स्ट class मिक्सिनी आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। class मिक्सिनी क्या होता है, ये superclass agnatha की class है और इसमें कौन सी होती है, इसमें हैग Fishes होती है। Hag fishes are the members of this class. और मिक्सिनी इनकी जो बॉडी होती है वो स्लाइम लाइक होती है, यानी थोड़ी स्लाइमी होती है। और the word Myxini comes from Greek word myxine, myxa means slime, तो इसके वर्ड का मतलब ही स्लाइम है। Hagfish live buried in the sand and mud of marine environment where they feed on soft bodied invertebrates and they are scavengers. ये स्कैवेंजर्स होती हैं और ये सॉफ्ट बॉडीड इनवर्टिब्रेट्स को फीड करती हैं। Most zoologist consider that hagfish is ancient fish. तो ये सबसे जो एंशिएंट फिश है वो मैग्जीनी है, ये बहुत से zoologist कहते हैं। ये हम पढ़ रहे हैं अभी agnatha की class मैग्जीनी, अभी इसकी डायग्राम देखेंगे, उसके बाद इसकी दूसरी class हम स्टडी करेंगे, class Cephalaspidomorphi. Hagfish short question है, इसकी बस ये डायग्राम बनानी है और वो जो पॉइंट्स हैं वो लिखने हैं आपने। डायग्राम में देखें ये हैग फिश है और इसमें जो ये सर्कल्स हैं ये फ्रेंजल स्लिट्स प्रेजेंट है और पीछे ये कॉडल फिन प्रेजेंट है और यहाँ ये जो साइड पर छोटे छोटे हैं ये स्लाइम ग्लैंड्स होते हैं और ये सेंसरी स्ट्रक्चर्स भी इसमें प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट class हमारे पास है class Cephalaspidomorphi. The Greek word kephale mean head and aspides mean shield and morph mean form. Lampreys are representative members of this class. They are common inhabitant of marine and fresh water. ये मेराइन और फ्रेश वाटर दोनों में रहते हैं। एंड ये इसकी डायग्राम है, इसमें आप लोग देखें इनका जो फेस है वो सकर लाइक है, यानी ये सक करते हैं, जैसे कि वो लीचेस का फेस होता है ऐसा ही इनका माउथ होता है।
और इसके साथ ये इसका कॉडल फिन है और ये इसकी फ्रेंजियल स्लिट्स प्रेजेंट है। और जो सिफेलोस्फीडोमॉर्फी है और मिक्सिनी है, उनमें ये माउथ का ही इनका फ़र्क होता है। इनमें जो इनका माउथ होता है वो सिंपल होता है और सेंसरी स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं और इनके माउथ जो होता है वो सकर लाइक होता है। नेक्स्ट आपने बताना है कि most adult lampreys prey on other fishes and the larva are filter feeder. इनके जो लार्वा होते हैं वो फिल्टर फीडिंग करते हैं, जबकि जो एडल्ट लैम्प्रीज होते हैं वो अदर fishes को फीड करते हैं। The mouth is sucker like, ठीक है, and surrounded by lips that have sensory functions. Lampreys have salivary glands with anticoagulant secretions and feed on the blood of their prey. तो ये अपने प्री के यानी शिकारी के ब्लड पर फीड करती हैं, उनका ब्लड को सक करती हैं। ये लीचीज की तरह ही होती हैं। आगे इनका लाइफ साइकिल देखते हैं हम। ये लैम्प्रीज का लाइफ साइकिल है। इसमें अडल्ट जो होती है वो सी में प्रेजेंट होती है, अडल्ट लैम्प्रीज, लेकिन वो जब उसने रिप्रोडक्शन करनी होती है वो माइग्रेट कर जाती है फ्रेश वाटर में, और फ्रेश वाटर में वो स्पॉनिंग करती है, जिसकी वजह से एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है और एक लार्वा बनता है, उसका नाम होता है एमियोसाइट लार्वा। और वो फिल्टर फीडिंग तीन साल तक वो फिल्टर फीडिंग करता है मेराइन वाटर में ही, फ्रेश वाटर में ही सॉरी, और उसके बाद डेवलपमेंट हो जाती है और जो एडल्ट होता है वो फिर दोबारा सी वाटर में मूव कर जाता है। ये सिंपल सा लाइफ साइकिल है, लेकिन ये याद रखना है कि एडल्ट होता है वो सी वाटर में होता है, लेकिन जब उसने रिप्रोडक्शन करनी होती है तो वो माइग्रेट कर जाता है फ्रेश वाटर में। ओके class, नेक्स्ट लेक्चर में हम सुपर क्लास ग्नेथोस्टोम्स को स्टडी करेंगे।